जिंदगी में समस्या देने वाले की हस्ती कितनी भी बड़ी क्यों न हो, पर भगवान की कृपा दृष्टि से बड़ी नहीं हो सकती। इसलिए कोई भी बड़ा कितना भी हो, डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 9 जुलाई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आपको बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 9 जुलाई 2021 को शुक्रवार है और आज अमावस्या भी है और साथ ही साथ कल शनि अमावस्या भी है, चाहे कुछ घंटों के लिए हो लेकिन शनि अमावस्या है और सूर्योदयकालीन तिथि में अमावस्या है, इसलिए अमावस्या का दिन जो भी अनुष्ठान पूजा उपासना जो कर सकते हैं वो आप इसका उपयोग कर सकते हैं, इस तिथि का, इस दिन का। आज के विशेष उपाय में गुप्त नवरात्रि में अपनी कामना सिद्धि के लिए क्या करें इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा, क्योंकि 11 जुलाई से गुप्त नवरात्रि आरंभ हो रही है तो इसलिए मैं जानकारी पहले दे रहा हूं ताकि इस जानकारी का आप फायदा उठा सकें। संवत 2078 का आषाढ़ कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज अमावस्या सारे दिन अर्थात पूर्ण डे है। आद्रा नक्षत्र है रात को ग्यारह बजकर के तेरह मिनट तक, उसके बाद में पुनर्वसु नक्षत्र आरंभ हो जाएगा और आज चंद्रमा मिथुन राशि में रहेंगे। अब बात करते हैं राहु काल की। आज प्रातः दस बजकर के तीस मिनट से लगा करके बारह बजे तक राहु काल रहेगा और ऐसी मान्यता है कि राहु काल में कोई शुभ कार्य का आरंभ नहीं किया जाता है और साउथ इंडिया में ये मान्यता बहुत ज़्यादा प्रबल है। लेकिन नॉर्थ इंडिया में शुभ चौगड़े मुहूर्त को बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप प्रातः सात बजकर के छब्बीस मिनट से लगा करके दस बजकर के छब्बीस मिनट तक और फिर वापस दोपहर में बारह बजे से लगा करके एक बजकर के छब्बीस मिनट तक सारे शुभ कार्य कर सकते हैं। यात्रा मुहूर्त की बात करें तो आज के दिन पश्चिम दिशा में यात्रा करना शुभ है, वहीं नैऋत्य दिशा साउथ वेस्ट में यात्रा करना सही नहीं है, या ये बोल सकते हैं इस दिशा में दिशाशूल लगा है, ऐसी स्थिति में इस दिशा में यात्रा करने से बचना चाहिए। लेकिन बहुत ज़्यादा आवश्यक होने पर जौ का उपयोग करके यात्रा कर सकते हैं। ये दिशाशूल दोष का परिहार हुआ, उपचार हुआ। आइए अब बात करें आज के शुभ ग्रह योगों की। तो सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, सुनफा योग, अधम योग, वेशी योग, पर्वत योग, हर्ष योग, नीचभंग राजयोग, विमल योग, केंद्र त्रिकोण राजयोग का साथ मिलेगा। हर मनुष्य की कोई न कोई इच्छा या कामना तो होती है। जिनको क्लेश या कष्ट है वे इसका नाश चाहते हैं। जहां सुख हो वहां हमेशा सुख ही रहे ऐसा तो संभव है नहीं। जहां दिन होता है वहां रात आएगी, सुख के बाद में दुख और दुख के बाद में सुख आता ही है। ज्योतिष और धर्म का घनिष्ठ संबंध है।
जहां ज्योतिष दुर्योगों के बारे में संकेत करता है, वहीं धर्म उन दुर्योगों की निवृत्ति में सहायक होता है। ज्योतिष अनुसार जब यह पता चल जाता है कि कौन सा ग्रह अनिष्टकारी है या निर्बल है, कमजोर है, तो उसके कारण शुभ फल नहीं मिल पा रहा है, ऐसी स्थिति में धर्म की सहायता से उन ग्रह दोषों को निवारण किया जा सकता है। यदि आप अपने जीवन में कुछ बहुत बड़ा करना चाहते हैं, भविष्य में झांकना चाहते हैं, अपनी कामनाओं की पूर्ति करना चाहते हैं या फिर अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, तो फिर ज्योतिष एक माध्यम है आपकी जिज्ञासा का। कुंडली में कई राजयोग होते हैं तो दुर्योग भी होते हैं जो आपकी मेहनत को सफल नहीं होने देते। ऐसी स्थिति में आवश्यकता होती है, जरूरत होती है कुंडली विश्लेषण की, कारण जान करके उसका निवारण करने की, शुभ समय का फायदा या शुभ योगों का फायदा उठाने का या प्रतिकूल समय से दुर्योगों से परिणाम से बचने का। आइए अब बात करें कवच निर्माण की। गुप्त नवरात्रि 11 जुलाई से आरंभ होने वाली है और 18 जुलाई को भड़ली नवमी तक निरंतर आपके लिए कवच का निर्माण करते रहेंगे। वैसे तो समस्या या कामना पूर्ति के लिए अलग-अलग कवच का निर्माण किया जाता है। जो आप स्क्रीन पर नंबर्स देख रहे हैं उन नंबर पर संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे टीम मेंबर्स आपकी पूरी पूरी सहायता करेंगे। और यदि आप अपनी जन्म कुंडली की डिटेल के अनुसार जो समस्याएं चल रही है उनके निवारण के लिए कवच का निर्माण चाहते हैं, जानकारी चाहते हैं, तो फिर आपको अपनी जन्म कुंडली की डिटेल और समस्या बतानी होगी। तो वो डिटेल्स मेरे पास आएगी और मैं उस डिटेल पर नोट करके उनको दूंगा स्टाफ को कि आपको कौन सा कवच धारण करना इस समस्या के लिए उचित होगा। तो आपको वो मैसेज, वो डिटेल कन्वे की जाएगी। फिर आप निर्णय ले सकते हैं कि आपको कौन सा कवच धारण करना है, कब बनवाना है या नहीं बनवाना। वैसे वर्तमान महामारी और महामंदी के समय को देखते हुए जो बंधुगण शेयर्स या कमोडिटी में कामकाज करते हैं उन्हें धनदा यक्षिणी कवच और अपने और अपने परिवार की रक्षा के लिए कल्याणी रक्षा कवच धारण करना विशेष उपयोगी रहेगा। हमेशा याद रखिए कि बीता हुआ कल बदला नहीं जा सकता और आने वाला कल हमेशा आपके हाथों में होता है। इसलिए सही समय पर सही फैसला करने वाला ही समझदार माना जाता है। आइए अब आरंभ करते हैं आज का राशिफल 9 जुलाई 2021 के लिए। आरंभ करेंगे मेष राशि से। तो मेष राशि से राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के साथ अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 41 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देता है। वैसे आज के दिन विशेष रूप से आप में से जो भी लोग मार्केटिंग का, इंश्योरेंस का, ट्रेडिंग का, एजेंसी बिजनेस का, कमीशन एंड ब्रोकरेज का, मोबाइल फ़ोन और एसेसरीज का, कागज़ कपड़ा प्रिंटिंग का जो भी काम करते हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा शुभ है। गेन के चांसेस, सक्सेस के चांसेस, एप्रिसिएशन के चांसेस भरपूर मिलेंगे।
आज के दिन का इस्तेमाल आप करके बहुत ज़्यादा फायदे में रह सकते हैं। राशि से थर्ड हाउस का चंद्रमा इन्वेस्टमेंट में लाभ देता है या इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने से फ़ायदा होता है। यहाँ पर आपको अपने वर्चस्व का फ़ायदा उठाने का मौका मिलता है। जो भी आप जिस लेवल पे भी हैं, जो आपकी स्ट्रेंथ है, गुडविल है, आपका जान पहचान का दायरा है, उससे आप फ़ायदा कमा सकते हैं, लोगों के काम करवा सकते हैं और जो राजनीति क्षेत्र में उनके लिए आज का दिन बहुत बेहतरीन है। जो लोग इनकम पाने के लिए, कोई न कोई काम धंधे के लिए रोजगार ढूंढ रहे हैं या अपनी इनकम ढूंढ रहे हैं और कोई एक्स्ट्रा शिफ्ट ढूंढ रहे हैं, ओवर टाइम ढूंढ रहे हैं या कोई जॉब वर्क ढूंढ रहे हैं, उनके लिए आज का चंद्रमा बहुत बेहतरीन है। आज आपको सुख सम्मान मिलेगा, आपकी प्रतिष्ठा में, आपका कॉन्फिडेंस में, आपकी स्ट्रेंथ में, आपकी एनर्जी में, आपकी फिटनेस में इंप्रूवमेंट आएगा। हर सेक्टर में, चाहे आप किसी भी एज लेवल के लोग हैं, चाहे आप प्रोफेशनल्स हैं, जॉब कर रहे हैं, आप बिजनेसमैन हैं या बहुत सिंपल एक छोटे से रोजगार ढूंढने वाले व्यक्ति हैं या फिर बहुत ही आम मजदूर है, आज का दिन आपके लिए बेटर है, सफलता मिलने वाली है। जिन लोगों को रोजाना काम नहीं मिलता, लेकिन अगर आपकी मेष राशि है तो आज आपको काम मिलने वाला है। हेल्थ आज बहुत अच्छी रहेगी, शुभ फल आपको ज़्यादा मिलेंगे और साथ ही साथ जो लोग बिजनेसमैन हैं उनके लिए आज बहुत ही बेहतरीन अवसर भी है। कोई न कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी अवसर आपकी तलाश कर रहा है और आपको उस अवसर को पहचानना है। आज का लकी कलर है रेड और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट के लिए माना जाता है, लेकिन 7 जुलाई 2021 से इसी भाव में अर्थात आपकी राशि से सेकंड भाव में बुध का प्रवेश हो चुका है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। फाइनेंशियल गेन के लिए भी, शिक्षा और संतान सुख के लिए भी, तो साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट के लिए भी आपको प्लानिंग, आपको कैलकुलेशन जरूर करनी चाहिए। ये समय आपके लिए बेहतरीन है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 32 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 75% पॉजिटिव, 25% की वीकनेस देंगे। लेकिन आज के दिन विशेष रूप से आप में से जो भी लोग fashion, cosmetic, readymade garment, event entertainment, gems and jewellery या फिर शो बिजनेस, ब्यूटी पार्लर चलाने वाले या फिर वो लोग जो सॉफ्टवेयर से संबंधित काम करते हैं, उन लोगों के लिए आज का दिन बेहतरीन है। ज़्यादा इनकम का, ज़्यादा कमाई का, ज़्यादा व्यस्तता का रहेगा और जो लोग व्यस्त रहेंगे वो ज़रूर कमाएंगे। राशि से सेकंड हाउस में आया हुआ चंद्रमा एक प्रकार से अनसेटिस्फैक्शन भी देता है, लेकिन आप इस दिन का इस्तेमाल अपने जो पेंडिंग काम है उनको आगे बढ़ाने के लिए, ज़्यादा एफर्ट करने के लिए मान लीजिए, तो उससे आपके कामकाज आगे बढ़ेंगे। असंतुष्टि इसलिए रहेगी कि काश मेरे पास में स्टाफ ज़्यादा होता, काश मेरे पास में समय ज़्यादा होता, तो मैं आज ज़्यादा फ़ायदा कमा सकता था, ज़्यादा काम कर सकता था। लेकिन हर चीज़ हम नहीं कर सकते। बहुत सी चीज़ें या बहुत से काम एक ग्रुप से होते हैं। हर कोई चाहता है बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनना, लेकिन उसके अकॉर्डिंग उसके पास में रिसोर्सेज नहीं होते हैं।
उसके पास में स्टाफ नहीं होता है, वो बड़ा प्रोडक्शन हाउस नहीं होता है। इन सब चीज़ों को सोचते हुए जो आपका दायरा है उसमें आप मैक्सिमम काम करने का प्रयास कीजिए और हमेशा अच्छा प्रयास कीजिए। और जो मेहनत करता है वो हमेशा कमाता है, वो हमेशा सक्सेस रहता है, क्योंकि मेहनत का अल्टरनेट इस दुनिया में है ही नहीं। अपनी लालच वृत्ति पर, दुर्भावना पर, दूसरों का फ़ायदा उठाने की जो प्रवृत्ति है उस पर अंकुश जरूर लगाना चाहिए, अन्यथा आज आप अपमानित हो सकते हैं, धोखा खा सकते हैं और आज के दिन आपके अपने आसपास के लोग ही आपको परेशान करेंगे। लेकिन फिर भी धन और संपत्ति से संबंधित बहुत सी बातें आपको आज क्लियर होने वाली है। जो भी कंफ्यूजन था उस कंफ्यूजन के बादल हटेंगे, या फिर आज आपको अनायास ही बहुत से ऐसे पेपर या ऐसी कोई चीज़ मिल सकती है जो आप बहुत समय से ढूंढ रहे थे, तो उससे आपकी खुशी बहुत ही सातवें आसमान पर हो सकती है, अर्थात वो अनएक्सपेक्टेड गेन आपके लिए होने वाला है। संतान की या फिर जीवन साथी पेरेंट्स की बीमारी को लेकर के या घर परिवार में कोई बीमार है उसको लेकर के जरूर आप चिंतित हो सकते हैं, या आपको एक प्रकार से उनके लिए भागादौड़ी करनी पड़ सकती है। लेकिन फिर भी आज का दिन आपके लिए बहुत कुछ गेन करने का भी है, सक्सेस का भी है, तो साथ ही साथ अनएक्सपेक्टेड कोई न कोई इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलने वाली है। आज का लकी कलर है ग्रे और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है और ये स्थिति बहुत ज़्यादा सुखद है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी शेम तारा, कल्याणकारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में बीस डॉट, ये कॉम्बिनेशन हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव है। और ऐसी स्थिति में आज विशेष रूप से आप में से जो भी लोग लैंड और बिल्डिंग, बिल्डिंग मटेरियल, कंस्ट्रक्शन, या वो लोग जो कंस्ट्रक्शन इंजीनियर है, जो ठेकेदार है, या फिर जो लोग सीमेंट, रोड़ी वगैरह ये सब सप्लाई करने वाले लोग हैं, हार्डवेयर के लोग हैं, इलेक्ट्रिकल गुड्स, होम अप्लायंसेस से संबंधित जो लोग हैं या ग्रोसरी से संबंधित कामकाज करने वाले लोग हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत बेहतरीन है। संभावना का है, ज़्यादा काम करने का है, या फिर इस इंडस्ट्रीज़ में जो काम करते हैं उनके लिए आज फ़ायदेमंद स्थिति है। अर्थात कमाई का मौका आपको छोड़ना नहीं चाहिए। आज भरपूर कमाई के अवसर आपको मिलने वाले हैं। राशि से फर्स्ट हाउस का चंद्रमा इन्वेस्टमेंट में लाभ या कॉन्फिडेंस की स्थिति बहुत बलवान करता है। साथ ही साथ आज आपको सुख सुविधाएं भरपूर मिलेगी, एंटरटेनमेंट के साधन बहुत मिलेंगे और बहुत ही एक कंफर्टेबल स्थिति में आज आपका कामकाज होने वाला है। बहुत से लोग हर कामकाज के पीछे एनर्जी ज़्यादा लगाते हैं, चिंता ज़्यादा करते हैं, परेशान ज़्यादा होते हैं और या फिर ये बोल सकते हैं कि हमेशा नेगेटिव रहते हैं, क्या पता इसमें क्या होने वाला है। उसकी जगह आज जो मिथुन राशि वाले लोग हैं वो बहुत ही कंफर्टेबल, रिलैक्स होते हुए भरपूर गेन करेंगे। या आपके जो भी काम अटके हुए हैं आज जिससे भी मिलना है उसके लिए आप ट्राई कीजिए कि आज आप उस समय काल का फ़ायदा उठाएं। इससे आपको बेहतरीन गेन, सक्सेस, एप्रिसिएशन, प्रोग्रेस मिलने वाली है। अच्छा खाना पीना या आज कोई पार्टी हो सकती है, उससे आपके मूड बहुत अच्छा होने वाला है। और जो यंगस्टर्स हैं वो भी अपने फ्रेंड के साथ में अट्रैक्ट हो सकते हैं।
उनके साथ में घूमने फिरने का प्रोग्राम बना सकते हैं। और यूँ भी अभी मानसून सीजन है, इसलिए घूमने फिरने की स्थिति ज़्यादा है या ये पिकनिक वाली स्थितियाँ ज़्यादा है। संपत्ति का सुख या कोई न कोई डीलिंग, और जो लोग अपनी प्रॉपर्टी को बेचने के लिए कहीं न कहीं किसी से बात कर चुके हैं, उनके लिए आज डील क्रैक करने का अवसर है। अच्छा वाहन, सांसारिक सुख सुविधाएं, सम्मान और कोई न कोई घर परिवार में कोई फंक्शन के लिए आप कुछ न कुछ इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं या शॉपिंग करने वाले हैं, इसका भी आज आपको सुख मिलने वाला है। आज का लकी कलर है ग्रीन और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% आपका बचाव करने के लिए, लेकिन 33% फिर भी नेगेटिविटी आपको फेस करनी पड़ेगी। ऐसी स्थिति में राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा जब भी होगा, व्यक्ति नेगेटिव थॉट का शिकार होगा, डिप्रेसिव थॉट आएंगे, वो झगड़े पे, क्रोध पर, ईर्ष्या पर या फ्रस्ट्रेशन निकालने के लिए आमादा होगा। और ऐसी स्थिति में जो उससे नीचे मिल जाएगा, चाहे वो छोटा भाई हो सकता है, छोटी बहन हो सकती है, या आपके ऑफिसर में, आपके ऑफिस में काम करने वाला पियोन हो सकता है, स्टाफ में कोई कॉल बॉय हो सकता है, जो भी आपसे नीचे के लोग हैं उन पर आप बरस पड़ेंगे, अपना गुस्सा, अपनी ईर्ष्या या अपना जो भी फ्रस्ट्रेशन वो निकालने का ट्राई करेंगे। और राशि से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा जब भी होता है, व्यक्ति को अनायासी पुरानी बातें याद आती है और पुरानी बातें सोच सोच के वो दुखी होता है, परेशान होता है, गुस्सा आता है और उसको कोई न कोई चिंता अंदर ही अंदर खाई जाती है। मेंटली हैरेसमेंट या मेंटली एक प्रकार से स्ट्रेस का आज का दिन होता है। व्यर्थ में खर्चे आज हो सकते हैं और वो खर्चे कोई उधार मांग करके आपको हमेशा के लिए परेशान कर सकता है, क्योंकि आज के युग में यदि आपको बुरा लगे, लेकिन है ये बात हंड्रेड परसेंट सही कि आपसे कोई उधार मांगता है, देना तो बहुत आसान है, आप उसकी बातों में आ सकते हैं या हो सकता है वो सही भी हो, उसको बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है, लेकिन पैसा आप देने के बाद में वापस पा नहीं सकते, वो आपके हाथ में नहीं है। इस युग में पैसा देना आसान है, वापस मांगने का मतलब याचक बनना पड़ेगा। आपको डेट पर डेट मिलेगी, आपको अपमानित किया जाएगा, आपके ऊपर गुस्सा किया जाएगा कि आप क्यों मांगने आ जाते हैं रोज़ रोज़ हमारे घर। तो बहुत कुछ सुनना पड़ेगा अपने खुद के पैसे देने के बाद में। इसलिए इस युग में जब भी किसी की मदद करें तो ये सोच करके करें कि ये पैसा वापस नहीं आएगा तो कोई बात नहीं। ये थॉट मेरे अपने हैं क्योंकि एक्सपीरियंस है, और जो भी लोग आते हैं जो बताते हैं बातें, क्योंकि एक दिन में हम बहुत से लोगों से बात करते हैं तो उनके एक्सपीरियंस से ही मैं आपको ये चीज़ बोल रहा हूँ। कोई ज़रूरी नहीं है कि हर किसी के साथ ऐसा हो और इस बात को पर्सनली नहीं लेना है।
राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा कोई न कोई चोट या दुर्घटना से संबंधित सामना कराता है। चोट का मतलब आप नाखून काट रहे हैं, ज़्यादा नाखून कट सकता है, आप रसोई में ध्यान नहीं रखा और आप कोई गर्म बर्तन को हाथ लगा बैठे, ये हो सकता है। और या फिर आज की तारीख में जो भी घर में खाना बनेगा, आपका मूड खराब है इसलिए वो खाना भी आपको अच्छा नहीं लगेगा और उस बात पे भी घर में क्लेश हो सकता है। जो लोग आज यात्रा करना चाहते हैं उनको बहुत सोचना समझना चाहिए या फिर एक बार से दूसरी बार सोचना चाहिए कि क्या वास्तव में जाना जरूरी है या नहीं है, क्योंकि असुविधाएं आपका सामना करेंगी या आपको असुविधा का सामना करना पड़ेगा। राशि से ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा पैसा खोता है या पैसा खर्च ज़्यादा होता है या चोरी होती है, सामान चोरी होता है, सामान खो जाता है या सामान रख करके भूल जाते हैं, नुकसान होने का योग आज के दिन ज़्यादा मिलता है। आज का लकी कलर है रेड और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से इलेवंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार वध तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक में तीस डॉट ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% सपोर्ट के लायक, 67% पॉजिटिव रहेगा, 33% फिर भी आपको वीकनेस मिलेगी नक्षत्र तारा सिद्धांत के कारण। वैसे आज के दिन आप में से जो भी लोग राजनीति के क्षेत्र में गोल्ड का काम करते हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी का काम करते हैं, अनाज का काम करते हैं, स्पेशली गेहूं का काम करते हैं, गवर्नमेंट में सप्लाई करते हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, आज आपके लिए बहुत ज़्यादा सुखद दिन है। शुभ स्थितियां, शुभ समाचार मिलने वाले हैं या आपके एफर्ट से जो आपने बैक में काम किया है, पिछला काम किया है, उसका भी पेमेंट मिल सकता है और या फिर जो बकाया पैसा है वो आपको घर बैठे मिल सकता है। ये स्थिति आज आपको देखने को मिलेगी। वैसे राशि से इलेवंथ हाउस में आया हुआ चंद्रमा और वो भी सूर्य के साथ में, सूर्य आपकी राशि के अधिपति हैं और वो इलेवंथ हाउस में, ये स्थिति बहुत ज़्यादा सुखद है। सूर्य और बुध साथ में होते हैं, बुधादित्य योग की स्थिति होती है, वो भी आपको फायदा दे रही है। और राशि से इलेवंथ हाउस में हर ग्रह यहाँ पर आपको सपोर्टिव होगा, पॉजिटिव फल देगा। तो सूर्य, बुध और चंद्रमा तीनों ही यहाँ आपके लिए शुभ है। राशि से सिक्स्थ हाउस में शनि बहुत ज़्यादा बेटर है, राशि से सेवन्थ हाउस में बृहस्पति बहुत ज़्यादा शुभ है, राशि से ट्वेल्थ हाउस में शुक्र बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और आने वाले समय में मंगल भी राशि भाव में आ जाएंगे। राशि से ट्वेल्थ हाउस से निकलेंगे तो आपको एंग्जाइटी में, फ्रस्ट्रेशन में, गुस्से में, क्रोध में काबू आएगा, शांति मिलेगी। तो राशि से इलेवंथ हाउस का चंद्रमा गेन के लिए, सफलता के लिए, थैंक यू के लिए, या फिर ये बोल सकते हैं जो भी एफर्ट करें उसमें कुछ न कुछ आपको आगे बढ़ने का रास्ता दिखाई दे, वो स्थिति मिलेगी। और जिन लोगों का पैसा बाकी है उन लोगों के लिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आज आपको एफर्ट जरूर करना चाहिए और बहुत से लोग मांगने से नहीं देते हैं, उनके ऊपर प्रेशर टैक्टिक्स अपनानी पड़ती है, उनको बार बार याद दिलाना पड़ता है, स्टाफ भेजना पड़ता है, फ़ोन करना पड़ता है या उनके घर पे जाना पड़ता है, तब जाकर के पैसा मिलता है। घर और परिवार में चाहे फ्रेंड सर्कल आए, चाहे रिश्तेदार आए, कोई न कोई आने की संभावना है। मेहमानों का आवभगत आपको करना पड़ेगा।
जो आपकी संतान है या छोटे भाई बहन है, उनके विवाह की बातें चल सकती है। हेल्थ आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी आज, एनर्जी लेवल बढ़ जाएगा और जो प्रीवियस टाइम में रोगी थे, मरीज थे, उनको भी आज अपने अंदर उत्साहवर्धन, प्रेरित होने का या एक प्रकार से ज़्यादा एनर्जी महसूस होगी। जो आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, जो आपके शत्रु हैं, द्वेष भाव रखने वाले लोग हैं, वो चाहे साथ में काम करने वाले हो सकते हैं, उनके लिए स्ट्रेटेजी प्लान करना आज के लिए बहुत बेटर है और आज वो आपको परेशान नहीं करेंगे, आप उनके अगेंस्ट में बहुत आगे निकल जाएंगे, वो आपको टच भी नहीं कर पाएंगे। और जो यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए बहुत अच्छी स्थिति है। आज का लकी कलर है क्रीम और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में कर्म भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार शेम तारा कल्याणकारी तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बनाता है। और ऐसी स्थिति में आप में से जो भी लोग मार्केटिंग का काम करते हैं, शेयर ब्रोकर का काम करते हैं, कमीशन एंड ब्रोकरेज का काम करते हैं, म्यूजिक से संबंधित कोई इक्विपमेंट का काम करते हैं, मोबाइल फ़ोन या मोबाइल फ़ोन की एसेसरीज, या कोई स्टैंड अप आर्टिस्ट हैं, एंकर हैं, या कोई न कोई चैनल में आप काम करते हैं, यूट्यूबर्स हैं, और या फिर आप कागज़, कपड़ा, प्रिंटिंग, टेक्सटाइल से संबंधित कोई कामकाज करते हैं, आपके लिए स्थितियां बहुत सुखद है, स्थितियां आपके लिए पॉजिटिव है। इसलिए आज का दिन आपको धमाल मचाना चाहिए, ज़्यादा इनकम के लिए एफर्ट करना चाहिए और उसमें आप सफल हो जाएंगे। राशि से टेंथ हाउस में आया हुआ चंद्रमा व्यक्ति के पराक्रम में, व्यक्ति के नेम फेम में, गुडविल में वृद्धि करता है। और कौन ऐसा होगा जो व्यक्ति कामकाज कर रहा है, जो व्यक्ति मेहनत कर रहा है, उसको गलत बोलेगा या खराब बोलेगा, उसकी वाहवाही नहीं करेगा। तो जो लोग भी राशि से टेंथ हाउस का चंद्रमा का मतलब यही है कि आज आपको अपने कामकाज में ज़्यादा इंटरेस्ट आएगा, ज़्यादा व्यस्त रहेंगे, ज़्यादा कामकाज करेंगे, ज़्यादा अपने बिजनेस के बारे में, काम के बारे में, नौकरी के बारे में सोचेंगे, उनको ज़्यादा अच्छा फल मिलेगा। आपका अपना स्टाफ भी यदि बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, बहुत अच्छे ढंग से काम करता है, खूबसूरती से काम करता है, समय पर काम करता है, तो आपको भी वो स्टाफ अच्छा ही लगेगा और आप उसको कभी नहीं निकालेंगे। और जो लोग राजनीतिक क्षेत्र में, जो लोग इंश्योरेंस के सेक्टर में मार्केटिंग वाले लोग हैं, या वो लोग जो एनजीओ चलाते हैं, मेडिकल टीम का हिस्सा है, जो लोग जनता के बीच में जाकर के अपनी बातें बताना चाहते हैं, अपना प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। नौकरी में इंप्रूवमेंट के लिए, नौकरी में प्रोग्रेस के लिए आज आपको कोई इनको टिप मिलने वाली है और या फिर आज अप्लाई करने वाले हैं, वो एप्लीकेशन आपकी सही आपको परिणाम देने वाली है। और जो लोग पूजा पाठ वाले लोग हैं, धार्मिक लोग हैं, आस्तिक लोग हैं, उनके लिए आज पूजा पाठ में सुखद अनुभूति का दिन है। आज का लकी कलर है येलो और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री।
आइए अब बात करें तुला राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में 29 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव है, 33% की वीकनेस है। वैसे आज के दिन विशेष रूप से जो भी लोग फैशन एंड कॉस्मेटिक में, ब्यूटी पार्लर से संबंधित या वो लोग जो इवेंट एंड एंटरटेनमेंट से संबंधित कामकाज करते हैं, हैंडीक्राफ्ट या एंटिक से संबंधित कामकाज करते हैं, एमएनसी में काम करते हैं, फ्लावर से संबंधित काम करते हैं, टेंट हाउस से संबंधित कोई काम करते हैं, या जो लोग मेकअप आर्टिस्ट हैं, फोटोग्राफर हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। आज आपको कुछ ऑर्डर स्पेशल मिलने वाले हैं या विशेष रूप से आज व्यस्त रहने वाले हैं। आज के दिन का इस्तेमाल आपको भरपूर ढंग से फ़ायदा देने वाला है, इसलिए आज समय से पहले काम स्टार्ट कीजिए और अपने ऑफिस में, अपने शोरूम में आप थोड़ा टाइम ज़्यादा रहिएगा। आपको आज बेहतरीन गेन, सक्सेस, एप्रिसिएशन मिलने वाली है और आज का दिन आपको बहुत याद रहने वाला है। राशि से नाइन्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा एक प्रकार से अपने स्टाफ से, अपने सीनियर से या मैनेजमेंट से कोई न कोई आर्ग्यूमेंट होकर के परेशानी का भी रहता है। चाहे आप खुद बहुत ज़्यादा व्यस्त होंगे, लेकिन सपोर्टिव हैंड जो होने चाहिए, सपोर्टिव स्टाफ जो होना चाहिए, वो आज आपके साथ में ढीला व्यवहार करेगा या आपकी बातों को अनसुना कर देगा, इग्नोर कर देगा। हो सकता है अपनी बात मनवाने के लिए उसका एक तरीका हो, लेकिन इससे आप अपसेट हो सकते हैं। सारा फिर भार आपको अपने ऊपर लेना पड़ेगा, क्योंकि आपका बिजनेस है, जो भी काम धंधा होगा उसका प्रॉफिट होगा वो आपको असर करेगा और स्टाफ के लिए कोई मतलब नहीं है। ज़्यादा कमाए कम कमाए उसको सैलरी से मतलब है, इसलिए वो उतना ज़्यादा रेस्पॉन्ड नहीं करेगा। लेकिन बहुत सी टेक्निक्स होती है स्टाफ को भी मोटिवेट करने की, उस पर ध्यान दीजिएगा। बिजनेस को लेकर के सोच विचार की ज़रूरत है, अर्थात आपको कल शाम तक थोड़ा सा धैर्य रख करके काम करना है। उसके बाद में अगले चार दिन आपके लिए बेहतरीन है, अर्थात आपको अगले चार दिन 15 जुलाई 2021 की सुबह नौ बजकर के अड़तीस मिनट तक कंटिन्यू आपको गेन का, सक्सेस का, ट्रैवलिंग का या डीलिंग का मौका मिलेगा। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करके भी फायदा उठा सकते हैं। लेकिन आज मन में अशांति, कोई न कोई टेंशन, चाहे वो संतान के साथ आर्ग्यूमेंट हो जाने से लेकर कर हो सकता है, और या फिर आज अपने पेरेंट्स से आर्ग्यूमेंट करके परेशान हो सकते हैं। लेकिन फिर भी बिजनेस वाइज स्थितियां ठीक है, लेकिन बहुत बड़ी डील से पहले आपको सोचना चाहिए, क्योंकि आपको 10 तारीख की शाम को छः बजकर के सैंतीस मिनट तक राशि से नाइन्थ हाउस का चंद्रमा रहेगा, मिथुन राशि का चंद्रमा, वो इतना ज़्यादा आपके लिए सपोर्टिव नहीं है जितना कि कर्क राशि का चंद्रमा और सिंह राशि का चंद्रमा रहेगा। तो इसीलिए मैंने आपको बोला है कि आपको 10 तारीख की शाम से कंटिन्यू 15 तारीख तक आपके लिए अच्छा समय है, 15 तारीख की सुबह तक। दान धर्म में, आस्था में या तीर्थ यात्राओं के प्रति आपका दृष्टिकोण बदलेगा, लेकिन पेट की समस्याओं से परेशान रहेंगे, चाहे वो गैस्ट्रिक हो सकती है या एसिडिटी से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है। आज का लकी कलर है पीच कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 9।
आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा सुखद नहीं माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 32 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% आपका बचाव के लिए, लेकिन 33% फिर भी आपको नेगेटिविटी को फेस करना ही पड़ेगा। राशि से एट्थ चंद्रमा अनायास कोई न कोई परेशानी या जो कलह क्लेश वाद विवाद का सामना करने को मजबूर करता है। आप नहीं चाहते लड़ाई झगड़ा, फिर भी लोग आकर के आपका कॉलर पकड़ लेंगे या आपके साथ में अभद्र व्यवहार करेंगे, अपशब्द बोलना स्टार्ट कर देंगे। साथ में आपकी पत्नी है, साथ में आपकी संतान है, बेटी है, उनको अगर कुछ बोलना स्टार्ट कर देंगे तब फिर सहन नहीं होता है या सहन नहीं कर सकता है कोई भी व्यक्ति, वैसी स्थिति आ सकती है। लेकिन हमेशा कोई भी लड़ाई झगड़े से पहले दिमाग का इस्तेमाल जरूर करें, प्रैक्टिकल जरूर बने। जो लोग बहुत ज़्यादा स्पीड में ड्राइव करते हैं या जो लोग अपने आप को ड्राइविंग में बहुत एक्सपर्ट समझते हैं, लेकिन आज आपके एक्सपर्ट की एक प्रकार से लॉस होने वाला है। आज स्थितियां सुखद नहीं है, मौसम भी बारिश का है, मानसून सीजन चल रहा है और राशि से एट्थ चंद्रमा चल रहा है। ऐसी स्थिति में चोट, दुर्घटना, एक्सीडेंट होना संभव है। आप नहीं करेंगे, कोई और आकर के आपको हिट करेगा, नुकसान आपका भी होगा। तो ऐसी स्थिति में बहुत ही ज़्यादा केयरफुल, सावधान रहने की ज़रूरत है। हेल्थ को लेकर के भी आपको कॉन्शियस रहना है और साथ ही साथ घर परिवार के सदस्यों से बहुत अच्छे ढंग से बातचीत करेंगे तो ही स्थिति सही है, वरना आज के दिन अपमानित होने की स्थिति ज़्यादा आएगी। चाहे फिजिकली बोलें चाहे मेंटली बोलें, स्थिति कष्टकारक दिन है अतः पीड़ादायक दिन है। शरीर में अकड़न या मांसपेशियों का दर्द भी परेशान कर सकता है। और जो लोग काम धंधे में, चाहे बिजनेस में चाहे जॉब में, आज आपको अपने ऊपर कंट्रोल ज़्यादा रखना पड़ेगा, अन्यथा स्थितियां नेगेटिव ज़्यादा होने के योग हैं। आज का लकी कलर है ब्राउन और आज का लकी नंबर है नंबर सिक्स। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा सुखद माना जाता है, शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का साथ अष्टक में 28 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 100% पॉजिटिव है। आज के दिन विशेष रूप से जो लोग फाइनेंस का, फाइनेंशियल ब्रोकरेज का, गिरवी का, ब्याज बटा डिस्काउंट का, एजुकेशन से संबंधित या फिर कन्फेशनरी का काम करने वाले लोग हैं, उनके लिए स्थितियां बहुत ज़्यादा सुखद है। राशि से सेवंथ हाउस में आया हुआ चंद्रमा जीवन साथी के साथ में अच्छी ट्यूनिंग या उनसे कोई गिफ्ट मिल सकता है। आज का दिन ही गृहस्थ सुख के लिए, दाम्पत्य सुख के लिए या अच्छे सामंजस्य के लिए जाना जाएगा। और जो लोग गवर्नमेंट सर्वेंट हैं उनको गवर्नमेंट की योजनाओं से या फिर जो लोग गवर्नमेंट में सप्लाई करते हैं उन लोगों को उससे लाभ मिल सकता है। और जो लोग शेयर मार्केट की डील करते रहते हैं या सौदेबाजी में, डीलिंग में, एजेंसी बिजनेस वालों को आज के दिन ज़्यादा फायदा होगा। घर परिवार में माहौल बहुत सुखद रहेगा और जो लोग लिटरेचर के शौकीन हैं उनके लिए आज का दिन बेहतरीन रहने वाला है। सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी, सांसारिक सुख मिलेंगे और भरपूर लाभ के मौके मिलेंगे। सिर्फ आपको अपनी आंखें और कान खुले रख करके डील को पहचानना है और समय काल को यूज़ करना है। आज का लकी कलर है नेवी ब्लू और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है और ये चंद्रमा शुभ माना जाता है, लेकिन नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का साथ शुभ नहीं है। अष्टक वर्ग में 22 डॉट ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव और 33% की वीकनेस दे देते हैं। लेकिन फिर भी आज के दिन आप में से जो भी लोग मेटल्स, मेडिसिन, केमिकल से संबंधित, ऑटोमोबाइल से संबंधित, ट्रांसपोर्ट से संबंधित, सर्विस प्रोवाइडिंग इंडस्ट्रीज या मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर वाले लोग हैं, उनके लिए स्थितियां सुखद है। वो आज ज़्यादा अच्छा काम करेंगे, ज़्यादा उनको काम धंधा मिल सकता है या आपको बड़े ऑर्डर मिल सकते हैं। जो लोग जॉब में हैं उनको अप्रेजल मिल सकता है या फिर नई जॉब ऑफर हो सकती है। राशि से सिक्स्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा, जो भी संकट है, जो भी विवाद है, जो भी आपके जीवन में दुख है, कष्ट है, उनमें से निकलने के लिए आज कोई न कोई रास्ता नजर आएगा, राहत की स्थिति है। तो ऐसी स्थिति में आज के दिन का उपयोग ही आपको अपने रिश्तों को सुधारने में, अपने सर्कल को अच्छे करने में, या फिर ये बोल सकते हैं घर परिवार में एक प्रकार से पॉजिटिव थिंकिंग के लिए जाना जा सकता है। आप बात करें, जो भी जो भी कोई प्रॉब्लम है उसके लिए डिस्कस करना ही, बात के बिना बात नहीं बनेगी। बातचीत बंद करना कभी कोई रास्ता नहीं होता है, ये ध्यान रखिए। जो लोग भी कोई नई डील के लिए, नए काम के लिए ट्राई कर रहे हैं, उनके लिए आज बहुत पॉजिटिव दिन है। और जो लोग शेयर मार्केट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं फ्यूचर ट्रेडिंग में, उनके लिए आज भरपूर मौके हैं। इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने से फ़ायदा हो सकता है। और जो लोग इंटरव्यू, एग्ज़ाम या कोई डिबेट में हिस्सा लेने वाले हैं, उनके लिए सफलता का, एप्रिसिएशन का दिन है। जो आपने सोचा नहीं उससे ज़्यादा बेटर आपको सक्सेस मिलने वाली है। आपकी खुद की पर्सनल लाइफ में भी आज आनंद के पल ज़्यादा हैं। आपका जीवन या आपका घर परिवार में स्थिति बहुत सुखद रहने का योग है। आज का लकी कलर है पर्पल कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा स्थित है और ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी विपत तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी थ्री डॉट ये कॉम्बिनेशन 50% पॉजिटिव 50% वीक है। ऐसी स्थिति में आप अपने घर और परिवार में संतान से दुखी और या फिर घर परिवार के एटमॉस्फेयर से दुखी हो सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। जो शांति, जो कंसंट्रेशन आप चाहते हैं या जो आप समय पर घर से निकलना चाहते हैं ऑफिस के लिए, वो हो ही नहीं रहा है। कुछ न कुछ अड़चन आपको परेशान कर रही है और आज आपको विशेष रूप से समय पर पहुंचना था, जल्दी पहुंचना था, उसी में अड़चन आकर के आप हाइपर हो सकते हैं। आज आपके कामकाज में विघ्न, अशांति या फिर एक प्रकार से नेगेटिव माहौल बनने से बहुत परेशान हो सकते हैं। मैनेजमेंट से डांट खाने को मिल सकती है और फिर सारा दिन आप प्रेशर में या फिर नेगेटिव इन्वायरमेंट में काम करेंगे। हर कोई आपको दयनीय नज़रों से देखेगा, आपके ऊपर एक प्रकार से ये बोल सकते हैं सहानुभूति का भाव रखेगा और वो बहुत गलत होता है। जो यात्रा करना चाहते हैं उनको यात्रा में विघ्न ये सब कुछ आएंगे, लेकिन जितनी भी आज परेशानियां आई, जितने भी आपके सामने ऑब्स्टिकल्स आए, व्यवधान आए, उनका बुद्धिबल से ही आपको सामना करना पड़ेगा और उससे आपका रास्ता निकल जाएगा। राशि से फिफ्थ हाउस के चंद्रमा जब भी हो इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए और साथ ही साथ लोगों को यूज़ करने का जो एक मोह जाल या दुर्भावनावश यूज़ करने का जो तरीका होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ बदनामी मिलेगी या कानूनी अड़चनों में आप फंस सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है, लेकिन ये चंद्रमा सुख देता कम है, दुख ज़्यादा देता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार संपत तारा का सात और अष्टक में ट्वेंटी नाइन डॉट, ये कॉम्बिनेशन सिक्सटी सेवन परसेंट आपका बचाव करेगा, लेकिन थर्टी थ्री परसेंट आपको ज़्यादा नेगेटिव चीज़ों को फेस करना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में घर और परिवार के बीच में ही कोई न कोई द्वंद्व या कोई कन्फ्यूज़न की स्थिति हो सकती है, लेन देन को लेकर के, या फिर घर परिवार की जिम्मेदारियों को लेकर के बहसबाजी हो सकती है। और उस बहसबाजी में जो लोग स्वार्थी है वो अपना पलड़ा भारी रखने की कोशिश करेंगे और जो दूसरे लोग सात्विक हैं या जो लोग कम बोलते हैं उनको यूज़ करने के लिए प्लानिंग करेंगे। और वो प्लानिंग करने का तरीका होता है जोर जोर से बहसबाजी करना, जोर जोर से बोलना, लड़ाई झगड़ा करना। ऐसी स्थिति में आज आप दुखी हो सकते हैं। आपके ऊपर जो भी आरोप लगते हैं आप उनका जवाब देने की जगह शांत रह जाइए, उसमें आप जीत जाएंगे। नहीं तो जानबूझकर आपको प्रोवोक किया जाएगा कि आप कुछ न कुछ अपशब्द बोलते हैं, गलत बोलें या अपनी इच्छा जाहिर करें और वही बात वो पकड़ लेंगे। मानसिक क्लेश, उत्तेजना या कलह क्लेश, ये सब कुछ आज आपको देखना पड़ सकता है। और अपने काम धंधे में, चाहे व्यवसाय है चाहे नौकरी है, उसमें भी आपको ऑब्स्टेकल्स, और जो लोग बिजनेसमैन हैं उन्हें फाइनेंशियल लॉस की स्थितियां ज़्यादा हो सकती है। और जो लोग कोई प्रेम प्रसंगों में, रिलेशनशिप में, उनके लिए आज नेगेटिव स्थिति है। आज आप अच्छा करने जाएंगे तो भी नेगेटिव ही पाएंगे, अर्थात सामने वाले से गुस्सा, आर्ग्यूमेंट, अपमान, ये सब स्थिति हो सकती है। सम्मान में जो कमी है वो निश्चित है। शारीरिक रूप से भी आप पीड़ादायक दिन है, छाती में दर्द, बहुत ज़्यादा बेचैनी, बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल, और या फिर आपका एनर्जी एकदम से डाउन हो जाएगा और आपको रेस्ट करने पर मजबूर होना पड़ेगा। इसलिए अपने हेल्थ पर कंट्रोल करें। और जो लोग बीपी के मरीज हैं, ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, हार्ट के मरीज हैं, उनको आज के दिन अपनी दवाई साथ में लेकर के चलना है। आज का लकी कलर है डार्क येलो और आज का लकी नंबर है नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। गुप्त नवरात्रि में अपनी कामना सिद्धि के लिए क्या कर सकते हैं या क्या करना चाहिए? तो तांत्रिक ग्रंथों में दस महाविद्याओं का उल्लेख है, वे आप जानते हैं, और यदि आपको नहीं मालूम है तो एक बार फिर सुन लीजिए कि first Kali, second Tara, third Shodashi, fourth number Bhuvaneshwari, fifth number Chhinnamasta, six number Tripura Bhairavi, seven number Dhumavati, eight number Bagla, nine number Kamla और टेंथ नंबर मातंगी। इन महाविद्याओं को दो कुलों में बांटा गया है। फर्स्ट है काली कुल और दूसरा है श्रीकुल। इन दस महाविद्याओं में से काली, तारा, भुवनेश्वरी, छिन्नमस्ता और इनके अलावा रक्तकाली, महिषमर्दिनी, त्रिपुरा, दुर्गा, प्रत्यंगिरा पांच विद्याएं भी है जो काली कुल में आती है। और त्रिपुर सुंदरी, त्रिपुर भैरवी, बगला, कमला, धूमावती, मातंगी ये श्री कुल में आती है। इसके अलावा बाला, स्वप्नावती, मधुमती ये तीन विद्याएं भी इसी श्री कुल में आती है। इस प्रकार से 18 सिद्ध विद्याएं, जिनमें से 10 महाविद्याएं और बाकी 8 सिद्ध विद्याएं। ये तंत्र सिद्धियां, ये तंत्र उपासना या साधना हमें किन किन कष्टों से उबारती है उसकी जानकारी सुन लीजिए। शरीर के समस्त तत्व या उन रोगों को दूर करके पूर्ण स्वस्थ काया प्राप्ति के लिए दस महाविद्या की पूजा उपासना करना शुभ रहता है। ग्रह क्लेश या पारिवारिक कलह दूर करने के लिए भी दस महाविद्या की पूजा उपासना शुभ है। पति पत्नी में घनिष्ठता ला करके वैवाहिक सुख की प्राप्ति के लिए, आकस्मिक धन प्राप्ति के लिए, शत्रुओं को समाप्त करने के लिए या शत्रुओं के सामने कोई मुकदमे है उनमें सफलता के लिए, उनमें विजय के लिए आपको दस महाविद्या की पूजा उपासना साधना करना शुभ रहता है। सिद्ध योगी बनने के लिए भी, अभाव दूर करके ऐश्वर्यमय जीवन यापन करने के लिए, इच्छा अनुसार अनुकूल काम करवाने के लिए, आसुरी शक्तियों को अपने वश में करने के लिए और किसी को देखते ही उसका भूत भविष्य की जानकारी पाने के लिए भी दस महाविद्या की पूजा उपासना वर्षों से या एक प्रकार से कई पीढ़ियों से होती आई है। इसके अलावा जीवन की बहुत सी सामान्य या विशेष समस्याओं का समाधान भी इनकी पूजा उपासना से किया जा सकता है। गुप्त नवरात्रि में मां शक्ति को प्रसन्न करने का एक प्रमुख मंत्र है। धूप, दीप और प्रसाद माता को अर्पित करें। स्पेशली पेठे का अर्थात दूध का प्रसाद का भोग लगाएं। दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं। रुद्राक्ष की माला से ग्यारह माला कम से कम इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। जो कि दस महाविद्या पूजा उपासना नहीं करना चाहते हैं उनके लिए भी ये मंत्र बहुत ज़्यादा शुभ है। ओम ह्रीम सर्वेश्य कारिणी देव्यै नमो नमः। मंत्र एक बार फिर सुन लीजिए। ओम ह्रीम सर्वेश्वर्य कारिणी देव्यै नमो नमः। अब बात करते हैं दस महाविद्या की। दस महाविद्या की पहली शक्ति है काली। लंबी आयु, बुरे ग्रहों के प्रभाव को शांत करने के लिए, कालसर्प दोष से राहत के लिए, मांगलिक योग जो बाधा विवाह में आती है उसके निवारण के लिए, अकाल मृत्यु का भय नाश करने के लिए देवी काली की पूजा उपासना की जाती है। और इनकी पूजा में हकीकी माला से नौ माला कम से कम मंत्र जाप करना होता है। मंत्र है तो क्रीम रीम हुम दक्षिण कालिके स्वाहा।
मंत्र मैं चाहूंगा कि स्क्रीन पर जो आ रहा है मंत्र उसको भी आप स्क्रीनशॉट ले लें ताकि आप नोट भी कर पाएँ डायरी में, और या फिर अपने फ़ोन को देख करके जो भी आपका सेव करने का माध्यम है उसके थ्रू आप इस मंत्र को वापस बार बार देख सकते हैं, जाप कर सकते हैं। दस महाविद्या की दूसरी शक्ति है वो है तारा। तो महाविद्या तारा तीव्र बुद्धि, एक प्रकार रचनात्मकता अर्थात क्रिएटिविटी, हायर एजुकेशन, इन सब के लिए माँ तारा की पूजा साधना उपासना बहुत शुभ रहती है। नीले मणियों की माला से अर्थात ब्लू कलर की जो मणियां होती है उनकी माला से बारह माला ये मंत्र जप करना होता है। मंत्र है ओम रीम स्त्रीम होम फट। अब बात करते हैं अगली महाविद्या, वो है तीसरी महाविद्या, उसका नाम है त्रिपुर सुंदरी। व्यक्तित्व विकास अर्थात पर्सनालिटी डेवलपमेंट, बहुत अच्छी हेल्थ और एक प्रकार से सुंदर काया के लिए त्रिपुर सुंदरी देवी की साधना उपासना पूजा की जाती है। रुद्राक्षी माला से कम से कम दस माला जाप करना होता है और मंत्र है ओम एम रीम श्रीम त्रिपुर सुंदरी नमः। दस महाविद्या की चतुर् महाविद्या है भुवनेश्वरी। जमीन जायदाद वाहन के सुख के लिए भुवनेश्वरी देवी की पूजा साधना उपासना की जाती है। स्फटिक की माला से ग्यारह माला इस मंत्र का जाप करना है ओम रीम भुवनेश्वर्यै रीम नमः। दस महाविद्या की पांचवी शक्ति है छिन्नमस्ता। रोजगार में सफलता, नौकरी और या फिर जो लोग नौकरी ऑलरेडी है उनको प्रमोशन के लिए छिन्नमस्ता की पूजा उपासना साधना करनी चाहिए। रुद्राक्ष की माला से दस माला इस मंत्र का जाप करना है गुप्त नवरात्रि के हर दिन। मंत्र है ओम श्रीम रीम एम वज्र वैरोचनीय रीम फट स्वाहा। दस महाविद्या की छठी शक्ति है वो है त्रिपुर भैरवी। सुंदर जीवन साथी की प्राप्ति, शीघ्र विवाह या फिर जो लोग कोई न कोई प्रेम प्रसंगों में है उनको सफलता के लिए त्रिपुर भैरवी देवी की साधना पूजा उपासना शुभ रहती है। मूंगे की माला से नवरात्रि के हर दिन पंद्रह माला का जाप करना होता है। मंत्र है ओम रीम भैरवी क्लोम रीम स्वाहा। अब बात करते हैं दस महाविद्या की सातवीं शक्ति जो कि धूमावती है। तो जिन लोगों को भी मंत्र तंत्र जादू टोना या बुरी नजर का डर रहता है या भूत प्रेत आदि से भय से मुक्ति चाहते हैं उनके लिए धूमावती देवी की साधना पूजा उपासना शुभ रहती है। मोती की माला से नौ माला आपको नवरात्रि के हर दिन करनी है, ग्यारह तारीख से लगा करके अठारह तारीख तक। मंत्र है ओम धूम धूम धूमावती देव्यै स्वाहा। अब बात करते हैं दस महाविद्या की आठवीं शक्ति बगलामुखी। तो बगलामुखी माता शत्रुनाश के लिए, कोर्ट कचहरी में विजय के लिए या कोई कंपटीशन के एग्जाम में सफलता के लिए बगलामुखी की साधना पूजा उपासना ये सब कुछ शुभ रहती है। हल्दी की माला या पीले मणि की माला से आठ माला हर दिन इस मंत्र का जप करना होता है। ओम रीम बगलामुखी देवी रीम ओम नमः। और या फिर एक मंत्र बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है, प्रचलित है, ओम ह्रीम ह्रीम बगलामुखी मम सर्वदुष्टानाम वाचम मुखम पदम स्तंभ जीवा कीलय कीलय बुद्धि विनाशाय ह्रीम ह्रीम ओम स्वाहा। दस महाविद्या की नौवीं शक्ति वो है मातंगी। मातंगी माता की पूजा उपासना साधना संतान प्राप्ति और स्पेशली संतान प्राप्ति में जिन लोगों को पुत्र प्राप्ति चाहिए या पुत्र संतान नहीं है जिनके लिए, उन लोगों के लिए ये साधना पूजा साधनाओं में या हमारे पुराणों में वर्णित है या उसका उल्लेख है। ऐसा नहीं है कि मैं पुत्र संतान प्राप्ति को ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहा हूँ। जिनको संतान नहीं है वो भी तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी इस साधना पूजा का उपयोग कर सकते हैं, माता से झोली फैला करके मांग सकते हैं। स्फटिक की माला से बारह माला इसका प्रतिदिन जप करना होता है नवरात्रि के काल में, गुप्त नवरात्रि में। मंत्र है ओम ह्रीम एम भगवती मतंगेश्वरी श्रीम स्वाहा। दस महाविद्या की दसवीं शक्ति वो है कमला माता। अखंड लक्ष्मी प्राप्ति, ऋण नाश और लक्ष्मी जी की कृपा के लिए देवी कमला की पूजा साधना उपासना करना शुभ रहता है। और इसको कमल गट्टे की माला से नवरात्रि के हर दिन दस माला जाप करना रहता है। मंत्र है हसो जगत प्रसूत्यै स्वाहा। ये था आज का एपिसोड और गुप्त नवरात्रि से संबंधित विशेष जानकारी। जरूर कमेंट बॉक्स के थ्रू बताइएगा कैसी लगी और, और आप क्या चाहते हैं। मैं कोशिश करूंगा गुप्त नवरात्रि में और भी आपको साधना पूजा उपासना या कोई न कोई ऐसे प्रयोग बताऊं जिससे आपकी समस्या का समाधान हो। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, माँ दुर्गा जगत जननी आपकी रक्षा करे और इस महामारी से आपको सुरक्षित करे। बहुत बहुत धन्यवाद।